Hey, hello everyone, this is Gaurav Tiwari and I welcome you all in this video series of web development. और अभी हमारा टॉपिक जो है वो है कंपोनेंट्स ऑफ Web Applications. तो वेब एप्लीकेशंस के कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं? तो देखिए वेब एप्लीकेशन में दो कंपोनेंट्स होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं फर्स्ट, जिसको हम बोलते हैं हमारे पास फ्रंट एंड। फ्रंट एंड आपने सुना होगा इसके बारे में, या नहीं सुना हो तो मैं यहाँ पे आपको ऑब्वियसली आपको बताऊँगा फ्रंट एंड। और दूसरा होता है आपके पास जिसे हम बोलते हैं बैक एंड। तो किसी भी वेब एप्लीकेशन के दो कंपोनेंट्स होते हैं, पहला होता है फ्रंट एंड और दूसरा होता है बैक एंड। अब मैं आपको बताता हूँ कि फ्रंट एंड क्या होता है और बैक एंड क्या होता है। तो चलिए इसे भी हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझेंगे। यहाँ पर मैंने ओपन की हुई है Amazon dot in website, हम सबकी फेवरेट, जहाँ से हम बहुत कुछ कुछ ऑर्डर करते हैं और बहुत कुछ ऑर्डर करना पसंद करते हैं। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वेबसाइट पे, यहाँ पे मुझे बहुत सारी चीजें दिख रही हैं सामने से जिसको मैं देख पा रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पर एक इमेज डली हुई है, इसी टाइप से यहाँ पे, अ, मुझे कुछ कुछ चीजें दिखाई जा रही हैं कि आप ये ले सकते हैं कैटेगरी के हिसाब से, और यहाँ पे 69% ऑफ चल रहा है, कहीं पे 50% ऑफ चल रहा है। तो जो भी मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे, जो भी मुझे दिख रहा है, जैसे जो भी यहाँ पे लेट्स से ये फोटोज मुझे दिख रही हैं या फिर टेक्स्ट दिख रहा है, इस पे भी मैं किसी पे भी क्लिक कर दूँगा तो जो भी चीज ये सामने आ रही है, इसे हम बोलते हैं फ्रंट एंड। देखिए नाम भी समझ में आ रहा है ना, देखिए फ्रंट एंड, फ्रंट एंड मतलब जो आपको सामने से दिख रहा है। जैसे कि सपोज करिए मैं हूं, तो मैं आपको दिख रहा हूं, मेरा फेस विजिबल है। इसी टाइप से आपके सामने अगर कोई बंदा खड़ा है तो जो आपको उसका स्ट्रक्चर सामने से दिख रहा है वो है उसका फ्रंट एंड। अब बैक एंड क्या होता है? देखिए बैक एंड मतलब होता है फ्रंट एंड पे जो दिख रहा है वो किसकी वजह से दिख रहा है, ऐसी क्या चीजें हैं जिसकी वजह से हमें ये चीजें विजिबल हो पा रही है। सपोज करिए ये अमेज़न की वेबसाइट है। अभी मैंने यहाँ पे बोला, लेट से मैंने बोला एक एग्जांपल के तौर पे शूज, शूज अंडर, अब 1 लाख के नीचे तो नहीं ले पाएँगे, ऑप्शन दे रहा है, हमने बोला 999, शूज अंडर 999। तो अब ये जो फिल्टर करके दे रहा है 999 से छोटी चीजें, जो 999 से कम प्राइस वाली चीजें हैं, ये दिखाई तो फ्रंट एंड पे दे रही हैं, पर एक्चुअली ये जो काम हो रहा है ये बैक एंड से हो रहा है। बैक एंड मतलब जहाँ पर बहुत सारी चीजें होती है, जिसमें से एक होती है डेटाबेस। तो जो डेटाबेस होता है वहाँ से फैच होकर ये चीजें आ रही हैं। तो फ्रंट एंड का मतलब होता है जो हमें दिख रहा है, उसे हम बोलते हैं front end. Whatever we are seeing on the web is called as the front end. But back end क्या होता है भाई? Back end is responsible, back end is responsible for what is to be seen on the front end. भाई फ्रंट एंड पे दिखाना क्या है, उसके रिजल्ट्स क्या होंगे, तो बैक एंड उस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। एक और इसका एग्जांपल देता हूं मैं आपको। जैसे सपोज करिए अगर मैं ट्रेन सर्च कर रहा हूं, मैंने, मैं वेबसाइट पे गया, आईआरसीटीसी की वेबसाइट पे गया, लेट्स से फॉर एग्जांपल, या किसी भी, अम, ट्रेन टिकट वाली website पे जाता हूँ, तो जो मुझे उसमें दिख रहा है, जैसे उसने बोला कि कहाँ से कहाँ तक जाना है, फ्रॉम टू, तो मैंने बोला भाई मुझे तो इस सिटी से न्यू न्यू दिल्ली से जाना है मुंबई तक, तो ये तो मैंने डाल दिया यहाँ पे फ्रंट एंड पे। अब जो रिजल्ट फैच होके आएगा वहाँ पे कि भैया ये ट्रेन है इतने बजे, ये ट्रेन है इतने बजे, ये ट्रेन है, तो वो अब वो कैसे आ रहा है, कहीं ना कहीं वो डेटाबेस में तो स्टोर होगा, तो जहाँ पे भी वो डेटाबेस है वो जो पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं बैकएंड, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे हम यहाँ पे एक एक करके कंपोनेंट्स दोनों देखने वाले हैं। तो पहले हम देखने वाले हैं फ्रंट एंड के बारे में। तो अभी आपसे मैं बात करता हूँ पहले फ्रंट एंड की। तो फ्रंट एंड की डेफिनेशन अपन लिखेंगे और फ्रंट एंड की थोड़ी सी बात करेंगे, उसके बाद फिर अपन बैक एंड पे आएँगे। तो फ्रंट एंड क्या होता है? तो फ्रंट एंड हम इसको बोलेंगे this end represent this end represent what the user will see on the web, ठीक है। This end represent what the user will see on the web. भाई वेब पे क्या दिखेगा, सामने क्या दिखेगा, सामने क्या दिख रहा है उसको, वो होता है आपके पास front end. This end represent what the user see on the web, जो भी उसको website पे दिख रहा है उसे हम बोलते हैं फ्रंट एंड। अब फ्रंट एंड को बनाने के लिए हम कुछ टेक्नोलॉजीज का यूज करते हैं। फ्रंट एंड को बनाने के लिए हम कुछ टेक्नोलॉजीज का यूज करते हैं, जिसमें से होती है आपके पास HTML, CSS, JavaScript, JS, JS को मैं पूरा लिख देता हूं, जावास्क्रिप्ट, जावास्क्रिप्ट, इसी टाइप से बूटस्ट्रैप, जेक्वेरी। अब यहाँ पे इन सब के बारे में हम डिटेल में देखेंगे। फिलहाल आप ये समझ लीजिए जो HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट है, ये किसी भी फ्रंट एंड को बनाने के लिए बेसिक टेक्नोलॉजीज होती हैं, बेसिक टेक्नोलॉजीज। जबकि बूटस्ट्रैप और जो जेक्वेरी है, यहाँ पर ये दोनों आती हैं एडवांस टेक्नोलॉजी के अंदर। तो फ्रंट एंड क्या होता है पहले हम ये देखते हैं। फ्रंट एंड मतलब वो चीज जो यूजर वेब पे देख रहा है उसे हम फ्रंट एंड कहते हैं, और इसे बनाने के लिए हम कुछ टेक्नोलॉजीज का यूज करते हैं, जिसमें से कुछ बेसिक टेक्नोलॉजीज हैं जैसे कि HTML, CSS, JavaScript। देखिए जावास्क्रिप्ट जो है इसको हम फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों में यूज कर सकते हैं, हम आगे इसके बारे में पढ़ेंगे। तो फिलहाल हम देखेंगे कि बेसिक टेक्नोलॉजीज जो है किसी भी फ्रंट एंड को बनाने के लिए वो है HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट। और फिर अगर अपन एडवांस टेक्नोलॉजीज की बात करेंगे जैसे कि बूटस्ट्रैप, जेक्वेरी, ये फ्रेमवर्क्स होते हैं जिनके बारे में आगे बताएँगे कि फ्रेमवर्क क्या होता है और सारी चीजें। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। एक बार हम फिर से रिवाइज कर लेते हैं चीजें। What is front end? The front end represent what the user see on the web. Web पे यूजर क्या देख रहा है वो फ्रंट एंड होता है। इसे बनाने के लिए हम दो टाइप की टेक्नोलॉजीज का यूज करते हैं, बेसिक टेक्नोलॉजीज जिसमें HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट आती है, और साथ ही साथ एडवांस टेक्नोलॉजीज में हम बूटस्ट्रैप या जेक्वेरी का यूज कर सकते हैं। Okay guys, see you in the next video, bye bye, thank you so much.